इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं स्वर्गीय श्री विजय कुमार जी पहाड़े, श्रीमती ललिता देवी पहाड़े धर्मपत्नी, पुत्र पुत्रवधु कमल ऋतु विमल पूजा रितेश कनिका, पुत्री दामाद प्रीति सचिन, पौत्री दामाद कृतिका डोमेश, पौत्र कनिष्क द्रव्य, पौत्रियां खुशी सानवी प्रत्यूषी, द्वैती आहाना एवं समस्त पहाड़े परिवार, Jubilee Hills Hyderabad. Firm Vijay Kumar Kamal Kumar, Vimal Kumar Ritesh Pahade, Shalimar roller flour mill, premium quality आटा मैदा।
जीव के परिणामों का ही परिणाम है कि जीव परिभ्रमण करता आ रहा है। जितना कुछ भी आपको परिणाम दिख रहा है यह किसी और का परिणाम नहीं है, अपने अंतरंग के परिणामों की दशा से यदि हम मिल लेंगे तो वर्तमान में जो कुछ घटित हो रहा है वह सब कुछ आपको समझ में आने लग जाएगा कि ऐसा क्यों हुआ। मैं भाव क्या करता हूं यही तो निर्धारित करते हैं कि मैं भाव से किस भाव में जाऊंगा और कब तक भाव भ्रमण करूंगा। आज ये संसार भावना यही आपको समझा रही है कि मैं कौन से भाव करता आया और क्या-क्या भाव आज तक किए, और कुछ भाव ऐसे हैं जो जीव ने आज तक नहीं किए। जो भाव मैं करता आया उन भावों को ना करना। मां जिन भावों को मैं अनंत काल से करता आया हूं वह भाव ना हो, इसका नाम है भावना। भावना, जिन भावों को मैंने आज तक नहीं भाया उन भावों की करना है भावना। और जो भाव मैं सदा से भाता आया उनको करना है विश्रांति। आज यह बात आचार्य भगवान इसलिए समझा रहे हैं, मैं कैसे कैसे परिणाम करता हूं और किन किन परिणामों का फल मैं क्या क्या भोगता आया हूं, यही विषय अगर ज्ञात हो जाए तो अपने भव भव सुधर जाए। मां लोग अनेक अनेक स्थानों पर घूमने जाया करते हैं, अनेक क्षेत्रों में लोगों की प्रवृत्ति देखी जाती है। ये प्रवृत्ति तभी हो सकती है जब परिणाम हो। जैसे करण होते हैं वैसे चरण होते हैं। करण अर्थात परिणाम, जिस ओर करण जाएंगे उस ओर तुम्हारे चरण जाया करते हैं। करण किस ओर जा रहा है यह तुम्हारे चरणों से भी पता चल जाता है। जीव कहां कहां नहीं जा रहा है और जिनालय की ओर आने के चरण ही नहीं उठते हैं, अर्थात चरण तो तब उठेंगे ना जब अंतरंग में ऐसे करण रूप परिणाम हो जाएंगे। यही हो रहा है जगत में मनीष। अनंत बार मैंने सब कुछ भ्रमण किया, लेकिन भ्रमण क्यों होता रहा यह पता ही नहीं था कि भ्रमण के लिए परिणामों को विश्राम देना पड़ेगा। आज यह क्षेत्र परावर्तन मां पांच प्रकार का परावर्तन होता है। कल हमने यह विचार किया था कि द्रव्य परावर्तन, मैंने कोई वस्तु इस संसार की ऐसी नहीं है जिसे ने मैंने भक्षण करके और छोड़ा ना हो। भक्षण का अर्थ मात्र मुख से भोग करना ही नहीं होता। मेरे शरीर में अनेक प्रकार की वर्गणाएं प्रति समय आकर जुड़ा करती हैं। यानी ऋषभ, मुझे लगता है जैसा मेरी त्वचा अभी है, ये त्वचा तो बचपन से ऐसी है। यानी बचपन से ऐसी त्वचा नहीं है, प्रति समय त्वचा में परिवर्तन हो रहा है। अगर ये नहीं मानते हो तो जो आपको यदि कोई आशीष चोट लग जाती है तो चोट भरने में कितने दिन लगता है? चोट भरने में वह तुरंत जब लगती है तभी से भरना प्रारंभ हो जाती है। प्रति समय का परिवर्तन चलता रहता है और वह परिवर्तन करते करते मैंने इस जगत के ऐसे कोई भी परमाणु नहीं थे जिन्हें भोग के ना छोड़ा हो। शरीर बनाकर उसको विसर्जित कर देना, इसका नाम था द्रव्य परावर्तन। अब क्या भोगने जाऊं मां, जो भोजन करते हो ना, ये भोजन से क्या होता है मनीष? जो भोजन किया इससे क्या होता है? शरीर बनता है ना। जो भोजन एक बार किया जाता है माँ, वह आपके साथ आज यदि एक निवाला खाया नेताजी, और वह निवाला आपके संपूर्ण जीवन भर आपके साथ रहेगा। आदित्य, आपने जो आज सुबह से भोजन किया अथवा कल भोजन किया, वह सब पेट में है ना? जो भोजन किया वह पेट में है कि निहार छोड़ के आ गए? महाराज जी छोड़ के आ गए, यानी छोड़ के आए उसके पहले तुमने उसमें से बहुत कुछ निकाल के रख लिया था। जितना भी आयुर्वेद से मिले तो आयुर्वेद ये कहता है पंडित जी, जो भी भोजन किया जाता है, पानी भी पिया जाता है, वह सात धातु में परिवर्तित हो जाता है। जब भी कोई द्रव्य हम भक्षण करते हैं, भोजन करते हैं, वह जीवन पर्यंत के लिए अब वह सात धातुएं, रक्त, मांस, मज्जा, हड्डी, जो भी बनता है और जो वीर बनता है, वह किससे बनता है?
भोजन से ही बनता है। रक्त भी बना तो भोजन से बना, हड्डी भी बनी तो भोजन से बनी, आपकी त्वचा भी बन रही है तो वह भोजन से, आपका मांस भी बनता है तो भोजन से बनता है। इसलिए ज्ञानी, दूसरे का रक्त लेने में बहुत विचार करना पड़ता है। क्यों कहा जाता था कि रक्त का रिश्ता है? जिस खानदान में हो वहां क्या भक्षण होता था, और अभक्ष वाले का भक्ष, अभक्ष वाले का रक्त आपने चढ़ा लिया है। अब कई बार ऐसा होता है जानकी जी, जो जीव आपके कुलों के नहीं हैं और किसी ने गोद ले लिया तो कहीं ना कहीं ये बात आ जाती है, खून का रिश्ता नहीं है, ये खून का रिश्ता नहीं है। क्यों? जो रक्त बहता है उसमें आपके परंपरा से जो शुद्धता थी वह बहा करती है, और जब हम दूसरे में सब कुछ संक्रमित करते जाएंगे अब सारा नाश होता जाएगा। माँ, ये बच्चों को समझाना पड़ेगा, खास करके बेटियों को। आप लोग लाना ही नहीं चाहते। भैया फल खाए, प्रदीप भैया फल खाए। आजकल जो फल आते हैं बड़े चमकदार आते हैं। आदित्य, आज जो फल आते हैं चमकदार लाते हो कि खराब वाले लाते हो? महाराज जी जितना चमकता उतना लाते हैं, उतनी चमकदार फल लाते हैं। लेकिन वह चमकदार फल लाते हो तो हो, लेकिन वह सब फल संक्रमित कर दिए जाते हैं, और उस फल को लाते हो तो स्वाद वही आता है ना जो पहले फलों का आता था। मनीष, जो अमरूद आप लाए, पहले किसी ने अमरूद खाई हो अथवा पपीता या किसी भी फल को आप ले लें, जो स्वाद पहले होता था मां, आज चमकदार फलों का होता है क्या? लेकिन हम तो चमक के पीछे भाग रहे हैं। इससे क्या फर्क पड़ता है कि वह कैसा है? ये जितना एक दूसरे में संक्रमण होता है ज्ञानी, वह फलों का स्वाद परिवर्तित होता जाता है। मां समझना समझना, फलों में संक्रमण, हाइब्रिड जिसे आप कह रहे हो, यानी आदित्य, हाइब्रिड चीजें बड़ी प्रचलन में आ चुकी हैं, सब लोग यही चाहते हैं हाइब्रिड चीजें, और जैसे उस का स्वाद नष्ट हो चुका है, जो उसका मूल्यवान वस्तु थी, गुण, वे भी नष्ट हो चुके हैं। माँ ऐसे ही कहीं जिन कुलों में संक्रमण करते करते जिन कुलों की गुणवत्ता समाप्त ना हो जाए।
यही हो रहा है, यही हो रहा है। हम क्या फर्क पड़ता है, इंसान इंसान है ना, इंसान इंसान है। ये बच्चे कहते हैं इंसान इंसान है, किसी से भी संबंध बनाया जा सकता है, कतई नहीं बनाया जा सकता। इतना प्राकृतिक नियम यह है भैया, काले होने से सबको काला मान लिया जाए तो सब के संबंध बन जाना ठीक है। भारतीय हैं, इस चोरी, डकैती, फरेब अथवा कपट और मायावी जीवन के अलावा क्या-क्या आता है, कुछ भी उसमें नहीं आता। वह देखते हुए लोग भोजन करते हैं और वही देखते हुए भोजन बनता है, इसलिए हमारे परिणामों में विकृति बढ़ती जाती है। माँ कम से कम इतना कर लो, भोजन बनाते समय टीवी नहीं देखो, मोबाइल नहीं देखो, और भोजन करते समय तो बिल्कुल भी नहीं देखना चाहिए। जो ज्ञानी आदित्य, जो परिणाम, ये मस्तिष्क बड़ा तेजी से काम करता है। कभी आपने पुष्प को देखा? कोई भी पुष्प होगा उसकी में सुगंध होती है, और जब सुगंध होती है तब पुष्प की सुगंध आपने नाक से सूंघी थी और आंख से उसे देखा था। अब यदि तुम्हारी आंखें बंद हैं और पुष्प की सुगंध सुंघा दी जाए तो तुम बता नहीं दोगे कौन सा पुष्प है। जो पुष्प देखा, अगर आपने कमल का पुष्प लिया और कमल के पुष्प को देखा आंखों से था और उसकी गंध किससे ली? नाक से, और उसे हाथ में पकड़ा था। अब तुम्हारी आंखें बंद हैं, हाथ में आ जाए तो तुम्हारा मस्तिष्क क्या कहेगा कि कमल का पुष्प है। यदि हाथ भी नहीं लगाया, मात्र उसकी गंध आ जाए, हाथ भी नहीं लगाया, आंख भी बंद है, गंध आ जाए तो तुम्हारा मस्तिष्क क्या कहेगा? कमल का है। और गंध भी नहीं आई और हाथ से स्पर्श भी नहीं हुआ, तुरंत कह दोगे कमल दिखाई दे रहा है। यानी एक भोजन करते समय, एक वस्तु को देखते समय पांचों इंद्रियों का कार्य चल रहा था। मनीष, जितनी एडवर्टाइजमेंट इंडस्ट्री है ना, एसी पे काम करती है। जब आप कुछ दिखाते हो तो बिना संगीत के दिखाते हो क्या? एक ट्यून बजती है, हर प्रोडक्ट की एक ट्यून बनाई जा रही है। क्यों बनाई जा रही है? हर कोई भी प्रोडक्ट होता है उसकी एक, क्या कहते हैं आप उसे, किसे क्या कहते हैं ज्ञानी? उस ट्यून को क्या कहते हो? जिंगल। जिंगल जो बनाया जाता है, हर माँ कोई भी पदार्थ खरीदने जाते हो उसके साथ में एक विशेष ट्यून बना दी जाती है। अगर मोबाइल है एयरटेल की, तो एयरटेल की एक ध्वनि बना दी गई। क्यों? एयरटेल का बोर्ड नहीं दिखे तुम्हें और उसकी ध्वनि सुनाई दे जाए तो कहते भैया हर चीज हमारा मस्तिष्क सब कुछ मैच करता है। जैसा मस्तिष्क में होता है, जैसा आंखों में देखा जाता है, उस समय जो नाक से सुगंध ली जाती है, जैसा कानों से सुना जाता है, जैसा मुख में रखा जाता है और जैसा स्पर्श होता है, वह सब कुछ तुम्हारे मस्तिष्क में आ जाता है। और उसमें से एक भी चीज मिली, यानी कमल में से एक भी गंध आई, आंखें बंद थी तो मस्तिष्क ने कहा कमल है। माँ ऐसे ही जब आप भोजन बनाते हो, आपकी पांचों इंद्रियों से जो ग्रहण किया जाता है वह सब तुम्हारा मस्तिष्क उसको वैसा का वैसा ग्रहण कर लेता है। भोजन कर रहे थे ना, भोजन कर रहे थे उस समय जो सुन रहे थे, यदि किसी के बारे में गलत बात सुन रहे थे और किसी की मार काट वाली पिक्चर देख रहे थे, अब माँ जो भोजन किया उसके साथ वह सब कुछ तुम्हारे मस्तिष्क में आ गया। अब जब जब वह भोजन यानी रस रूप परिणत होगा, वही वही पिक्चर तुम्हारे मस्तिष्क में आएगी। अब समझ में आ रहा है कितना बड़ा विज्ञान है। यानी यही तो तुम लोग करते हो। अभी देखना, कोई ध्वनि अगर सुना दी जाए जगदीश जी, तो सामने सारा जो इनको बेचना है सबको सामने आ जाता है। मात्र ध्वनि सुनाई थी ना, वस्तु तो नहीं दिखाई थी, लेकिन ध्वनि सुनाई जाती है तो सारी वस्तु अपने आप कैसे आ गई? क्योंकि आंख ने कान से संपर्क कर रखा था, कान और नाक का संपर्क था, जितनी भी पांचों इंद्रियां थी वह सब आपस में संबंधित होकर मस्तिष्क में विकार पैदा कर रही थी। यानी अब समझना, ये दिगंबर मुनि मां क्यों मौन से भोजन लेते हैं, क्यों शुद्धि बुलवाई जाती है। मनीष, अब समझ में आ रहा है शुद्धि। ये महाराज जी इससे बोलने से क्या होता है? मन शुद्धि, वचन शुद्धि, काय शुद्धि, आहार जल शुद्ध है और मुंह लटकाए हो। हम लोग नहीं लेते। जितना तुम्हारा मुंह लटका देखेंगे ना भंवरलाल जी, उतनी हमारी सामायिक बिगड़ेगी, क्योंकि भोजन लेके जाएंगे उसके बाद वह रस रूप परिणत होना प्रारंभ होगा। और 24 घंटे यदि नवदा भक्ति नहीं की गई है, ज्ञानी नेताजी, नवदा भक्ति नहीं की गई तो मुनिराज आहार नहीं ले सकते। तुम्हें जबरदस्ती लगवाया गया ना चौका। भैया यही है, यही प्रक्रिया है। जबरदस्ती का यह कोई माध्यम नहीं है, यह आत्मविशुद्धि के साधन है। इसलिए मां भावों में परिवर्तन करो, अपने आप बाह्य वस्तु में परिवर्तन आता है। भंवरलाल जी, बेटे की मां का हाथ का भोजन और अपनी मां के हाथ का भोजन एक सा होता है ना?
माँ बेटे के हाथ का भोजन, बेटे की माँ के हाथ का भोजन और स्वयं की माँ के हाथ का भोजन का स्वाद एक सा होता है ना। यानी आदित्य पकड़ो बेटा पकड़ो, कितना बड़ा बेटा माँ भोजन करा रही है और बेटे की माँ भोजन करा रही है, और वही आटा है, वही कुछ रोटी बनी है, उसी जगह पे बनाई गई है, लेकिन माँ ने बनाई है कि बेटे की माँ ने बनाई है। स्वाद बदल जाता है ज्ञानी, क्योंकि भावनाओं में जैसा परिवर्तन है। माँ के अंदर वात्सल्य की भावना थी और बेटे के माँ के अंदर वासनाओं की भावना थी, स्वाद में परिवर्तन आ गया। माँ कभी नहीं आएगा। और वही बेटे की माँ अपने बेटे को खिलाएगी ना ज्ञानी, वही भोजन बदल जाएगा। आपको लग रहा था ये भावनाएं क्या करती हैं? ये भावनाएं जड़ वस्तु पर प्रभाव करती हैं, तो तुम्हारे अंदर में जो चैतन्य परिणति है उसमें कितना बड़ा परिवर्तन है इन भावनाओं से हुआ करता है। ये क्यों भावनाएं भाने बोला है, बारह भावनाएं क्यों बार बार भाने बोला? कई बार आदित्य पहली बार ही सुन रहे होगे लगता है प्रवचन तो कभी ऐसी सभा में बैठ के, सत्य है ना? हाँ, कभी ऐसे निकलते चलते, नहीं तो वो एक और युवा बैठा हुआ है, यानी बेटा जरूर लग रहा होगा पता नहीं क्या चल रहा है, कोई बात नहीं लगने दो। ये लोग भी बोले ऋषभ कि ये उम्र क्या तुम्हारी इसकी है, अभी तो खेलने कूदने के दिन है। बेटा खेलते कूदते अनंत भाव निकाल दिए। इनको सबको समझाओ ज्ञानी, सबको समझाओ झांझरी जी, हम जिसे सोच रहे हैं कि ये हमारी जिम्मेदारियां हैं, ये जिम्मेदारियां नहीं हैं, ये तुम्हारी वासनाओं की परतंत्रता है जिसलिए घर की सेवा करना पड़ती है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक थे स्वर्गीय श्री विजय कुमार जी पहाड़े, श्रीमती ललिता देवी पहाड़े धर्मपत्नी, पुत्र पुत्रवधु कमल ऋतु विमल पूजा रितेश कनिका, पुत्री दामाद प्रीति सचिन, पौत्री दामाद कृतिका डोमेश, पौत्र कनिष्क द्रव्य, पौत्रियां खुशी सानवी प्रत्यूषी, द्वैती आहाना एवं समस्त पहाड़े परिवार, Jubilee Hills Hyderabad. Firm Vijay Kumar Kamal Kumar, Vimal Kumar Ritesh Pahade, Shalimar roller flour mill, premium quality आटा मैदा एंड रावा।